अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है और दोस्तों finally the time has come जब हम कुछ ना कुछ तो as a Pakistani proud moment जो है ना वो फील कर सकते हैं, क्योंकि samsung ने पाकिस्तान के अंदर अपने असेंबलिंग यूनिट जो है वो स्टार्ट कर दिया है और पहले दो डिवाइसेस पाकिस्तानी मार्केट में उतार दी हैं। एक है samsung galaxy a32 और एक है samsung galaxy A12। अब A32 की जो रिटेल प्राइस थी, पहले डॉलर रेट चल रहा था, टैक्सेशन ज़्यादा चल रही थी जिसकी वजह से 43,500 थी, और लास्ट ईयर हमने 2021 के 3 मंथ्स में देखा कि भाई a32 मार्केट में हमें देखने को भी नहीं मिल रहा था। शायद ये वही रीजन थी कि samsung कह रहा था कि भाई अब हम अपना असेंबलिंग प्लांट लगा के ही पाकिस्तान में उतारेंगे। तो फाइनली इसकी जो रिटेल प्राइस है वो 40,000 रुपये रख दी गई है। ऑलरेडी जो डिस्काउंट रेट के साथ आपको मार्केट में सैंतीस, साढ़े सैंतीस हज़ार की ऑफर की जा रही है। लेकिन ये भी क्या वजह से और भी प्राइस जो है एग्रेसिव हो सकती थी, उसका ओपिनियन की बात करेंगे एंड पर। और A12 की प्राइस जो है वो 31,500 से जो है वो डिस्काउंटेड कर दी गई है, कम कर दी गई है 27,500, उसकी भी डिस्काउंट प्राइस पच्चीस, साढ़े पच्चीस हज़ार, चार जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी की आपको देखने को मिलेगी ऑफलाइन मार्केट में। लेकिन आज की इस वीडियो का मकसद क्या है भाई, क्यों आए हैं हम लोग? हम देखना चाहते हैं कि जो असेंबल इन पाकिस्तान वाले फोन है इनको लेके जो बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज होने वाले हैं कि भाई पैकेजिंग या मेयार तो नहीं गिरा दिया गया, एक तो वो एक्सपीरियंस करेंगे और भी कुछ रीजन है जिनको आगे चल के बात करेंगे। तो A32 की पहले हम पैकेजिंग की बात करते हैं, फोन की बात करते हैं और फिर एक चीज़ की बात करते हैं कि भाई ये क्यों अनबॉक्स किया है, क्या वो रीज़न है कि मैंने इसको अनबॉक्स किया है। वैसे रियली एक प्राउड मोमेंट है और प्राउड मोमेंट तब ज़्यादा जो है वो बढ़ जाएगी जब हम किसी कंट्री में जाएंगे और वहाँ पर उस शेल्फ में मेड इन पाकिस्तान या असेंबल इन पाकिस्तान वाला फ़ोन samsung जैसे ब्रांड की तरफ से देखेंगे, क्योंकि नो डाउट samsung इस टाइम दुनिया का लीडिंग एंड्रॉइड smartphone ब्रांड है, इवन कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स भी सबसे ज़्यादा बनाता है। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अब मैं आपको ज़्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। ओके जी दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहले बॉक्स की। तो बॉक्स बिल्कुल उसी टोन में रखा गया है जैसा कि हमें इंटरनेशनल पैकिंग में भी देखने को मिल रही थी। पैकेजिंग के अंदर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। Official product for Samsung official product for Pakistan को भी मेंशन किया गया है। उसके साथ साथ सबसे प्राउडी मोमेंट ये है कि भाई यहाँ पर लिखा गया है Samsung electronics made in Pakistan by Lucky Motor Corporation पर पीवीटी लिमिटेड जो लिखा गया है। और बहुत अच्छी बात है कि पाकिस्तान का असेंबल आ रहा है। बॉक्स को ऑलरेडी मैं पहले भी थोड़ा सा चेक कर चुका हूँ खोल के, तो मैंने कहा था क्यों ना आप लोगों के साथ चेक कर लिया जाए। और पैकेजिंग मुझे लगता है कि लोकल पाकिस्तान में बनाई गई है, कुछ प्रिंटिंग हमें वैसी देखने को मिल रही है जैसा कि पाकिस्तान के अंदर लोकल देखने को मिलती थी। ऊपर की साइड पर एक लिड रखी गई है और लिड के अंदर एज यूजुअली भाई कंजूसी थोड़ी सी चल रही है samsung की तरफ से। अब यहाँ आपको सिलिकॉन केस देखने को नहीं मिल रहा, ये कॉम्प्रोमाइज थोड़ा सा रखा गया है। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि आपको उर्दू में जो है वो डिवाइस की जो है तस्दीक वाली ऑप्शन देखने को मिल रही है, जिसमें आप खरीदने से पहले जो है वो पीटीए भी चेक कर सकते हैं और बाकी चीज़ें भी चेक करने कर सकते हैं। मतलब ये कि ये लोकल मार्केट के हिसाब से पैकेजिंग को सेट किया गया है। उसके अलावा डिवाइस देखने को मिल जाती है, वैसे ही रैपर है जैसे कि इंटरनेशनल मार्केट में होता है, जब हम लोग बाहर वाले फ़ोन मंगवाते थे हमें वही चीज़ देखने को मिल रही है।
तो यहाँ कोई हमें इशू देखने को नहीं मिलेगा। एज यूजुअली वैसी डिवाइस है जैसा कि होती है samsung की a32 और रियर साइड पर PKD को भी मेंशन किया गया है। और मैं ये देखना चाहूँगा कि भी लोकल असेंबल हुआ तो कहीं कोई गैप वैप तो नहीं है, वही इंटरनेशनल जो है स्टिकर्स वो भी हमें देखने को मिल रहे हैं ऊपर की साइड पर, कोई ऐसा इशू नहीं है। रियर वही टाइप की ग्लास क्वालिटी है, फ्रंट साइड पर भी वही चीज़ है। और बाकी बॉक्स के कंटेंट की बात करते हैं तो सिम इजेक्टर टूल भी रखा गया है। अब यहाँ चार्जर की बात करते हैं तो चार्जर का, अ, फिलहाल मेड इन वियतनाम वाला है, जब ये पाकिस्तान वाला आएगा तब इसमें ज़्यादा हमें क्रेडिबिलिटी मिलेगी और शायद प्राइस को और भी ज़्यादा एडजस्ट किया जाए। और आउट ऑफ द बॉक्स हमें जो है वो अब 10 वाट का चार्जर देखने को मिल रहा है। इससे पहले हम लोगों ने जो अनबॉक्स किए थे वहां पर 15 वाट का अडॉप्टिव चार्जर था, तो यहाँ पर samsung ने ये भी थोड़ी सी कंजूसी की है भाई प्राइस को एडजस्ट करने के लिए। उसके अलावा अगर बात करते हैं केबल की, तो केबल हमें type C, type A to type C वाली केबल देखने को मिल रही है, जो कि एज यूजली वैसी है, बस चार्जर के ऊपर मुझे जरा लगा कि कॉम्प्रोमाइज रखा गया है। उसके अलावा अगर फोन की बात करें तो फोन में कोई इशू नहीं है। अब बात करते हैं उस रीजन की कि भाई मैंने इसको क्यों अनबॉक्स किया है। अब ये एक छोटा सा एक्सपीरियंस शेयर करना चाह रहा था, जैसा कि हम लोगों ने देखा कि चार्जर भी जो है वो 10 वाट का कर दिया, पहले 15 वाट का अडैप्टिव फास्ट चार्जर आता था, मतलब आपको चार पाँच सौ रुपये का एक्स्ट्रा चार्जर लेना पड़ेगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि भाई कुछ प्राइस को एडजस्ट करने की जरूर samsung ने कोशिश की है, और जिस प्राइस सेगमेंट में ये आ रहा है इस टाइम अगर देखा जाए राइट now कोई भी ऐसा फोन नहीं है, कोई भी ऐसी चॉइस नहीं है जो कि आपको एक एमोलेड पैनल प्रोवाइड करेगी, in display fingerprint sensor, 90 hertz refresh rate, ten eighty P resolution, साथ के साथ samsung की ब्रांडिंग है और गोरिल्ला ग्लास 5 की यहाँ पर आपको जो है बिल्ड क्वालिटी रियर साइड पे देखने को मिलती है। 64 मेगापिक्सल का रियर पर क्वाड कैमरा है, 20 मेगापिक्सल की सेल्फी कैमरा है, और साथ के साथ आपको यहाँ पर जो है तो वो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी भी देखने को मिल रही है, टाइप सी की कनेक्टिविटी, ऑल दो आपको फास्ट चार्जिंग के लिए 15 वाट का चार्जर अलग से लेना पड़ेगा। ये कुछ स्पेसिफिकेशन है जो कि a32 ऑफर कर रहा है। ऑलरेडी हम लोग इसको अपने चैनल पे काफी ज्यादा कवर कर चुके हैं। जब ये लॉन्च किया गया था तब भी इसकी जो रिटेल प्राइस चालीस हज़ार रुपये थी, लेकिन एट that time मैंने जो रिसर्च किया ना, जब मुझे आइडिया था कि जब ये लॉन्च किया गया था तब एक सौ चौंसठ रुपये में डॉलर था, और तब भी चालीस हज़ार रुपये में डिवाइस लॉन्च की गई थी, और तब भी पीटीए के टैक्सेस थे। ऑल दो जो पीटीए के टैक्सेस हैं वो जुलाई में थोड़े से ज़्यादा भी हुए हैं, और अब अगर देखा जाए तो डॉलर रेट भी जो है ना वो एक सौ अस्सी रुपये का चल रहा है। सपोजली अगर ये दो सौ डॉलर की डिवाइस पड़ती है तो आप अगर हिसाब लगाएंगे पुरानी वाली प्राइस से और अब वाली प्राइस में, तो यहाँ पर तीन हज़ार रुपये का इंक्रीज जो है ना वो डॉलर के रेट पर, डॉलर के रेट के हिसाब से होता है। पंद्रह रुपये एक डॉलर के ऊपर जो है वो रेट बढ़ा है, तो दो सौ डॉलर का है तो तीन हज़ार रुपये का डिफरेंस ऑलमोस्ट बन जाता है। तो अगर आज भी डॉलर एक सौ चौंसठ या पैंसठ रुपए में होता तो मुझे ये लगता है कि इसकी प्राइस जो है ना वो तीन चार हज़ार रुपया रिटेल प्राइस और कम होती, और ये अंडर थर्टी फाइव के कहीं पाकिस्तान की मार्केट में आ रहा होता। अब ये बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड सा कंटेंट हमारे चैनल पर, क्योंकि हम लोग चाह रहे थे कि आप लोगों को ये पता लग जाए कि भी samsung ने फाइनली असेंबलिंग इन pakistan वाले फ़ोन जो उतार दिए, और प्राइस नो डाउट यहाँ पर एग्रेसिव है राइट now. आप लोग ये देख रहे हैं कि चालीस चालीस हज़ार रुपये वाले फ़ोन जो है वो मजीद चार चार पाँच पाँच हज़ार आठ आठ हज़ार रुपये महंगे किए जा रहे हैं। वहीं samsung ने पहला फ़ोन असेंबल किया है तो पाकिस्तान के अंदर अपना जो रिटेल प्राइस है साढ़े तीन हज़ार रुपये कम भी किया है, साथ के साथ एक अच्छी ऑफर भी अंडर फोर्टी की आपको देखने को मिल रही है। और इस रेंज के Realme 8, Redmi Note 10 S जो कि उस टाइम लॉन्च हुए थे उनके साथ हमने इसको कंपेयर किया हुआ है। अगर आप वो रिव्यू भी देखना चाहते हैं तो उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और एक रीज़न ये भी है कि इसको अनबॉक्स इसलिए किया क्योंकि मैं अपना पहले वाला फ़ोन तो जो है वो सेल आउट कर चुका था, मुझे एक फ़ोन भी चाहिए था a32, क्योंकि अब इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड बनेगी पाकिस्तानी मार्केट में। तो जो अब नए फ़ोन अवेलेबल हैं, जैसा कि ओप्पो का ए नाइन्टी फाइव है, जैसा कि वीवो का वाई फिफ्टी थ्री एस है, जैसा कि इन्फिनिक्स के कुछ फ़ोन लॉन्च हुए हैं, इन्फिनिक्स नोट इलेवन प्रो है, टेक्नो कैमन एटीन पी है। अगर आप स्टिल कंफ्यूज हैं कि इस फ़ोन को क्यों लिया जाए या इनको कंपेयर किया जाए कि ये फ़ोन बेटर है कि भी नहीं है, ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा कि कौन से फ़ोन के साथ आप लोग कंपेरिजन देखना चाहते हैं। As soon as possible I will try my best कि वो हमारा जो कंपैरिजन है वो मेरे चैनल पर आ जाए। और आपको samsung की ये इंप्लीमेंट या ये जो स्ट्रेटेजी है मार्केट की, ये कैसी लगी, do let me know in the comment section. और आप मजीद samsung को और कितना एग्रेसिवनेस में देखना चाहते हैं, ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। अब उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। बस आज की वीडियो में इतनी ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई unboxing, किसी नए review, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे दें इजाजत। मैं हूं अली अब्बास mastech से, पाकिस्तान पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।